नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बड़ी ही आसान भाषा में यह सीखने वाले हैं कि हमारे घरों में जो भी तार आते हैं, चाहे वो हरे कलर का हो, लाल कलर का हो या नीले कलर का हो, इनके अलग-अलग नाम होते हैं, जैसे कि अर्थ, फेज़, न्यूट्रल, इनका मतलब क्या है। इस वीडियो में हम यह भी सीखने वाले हैं कि बहुत सारे पक्षी जो है तारों पर बैठे हुए होते हैं, उन्हें कभी कुछ नहीं होता और यदि हम उन्हें छू लें तो हमें ज़बरदस्त झटका लगता है, इसका कारण क्या है। और हम इस वीडियो में यह भी डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से कुछ लोग अपने घरों में बिजली चोरी कर लेते हैं बड़े ही आसानी से, इतने सारे इंतजाम के बावजूद। ये सब कैसे होता है, बिजली कैसे फ्लो करती है, बड़ी ही आसान भाषा में इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। बने रहिए हमारे साथ और देखते ही हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फेज़ को, हम इस तार को, जो लाल कलर का फेज़ तार आप देख रहे हैं, इसका काम होता है हमेशा बिजली को लाना। इसे हम हॉट वायर भी कहते हैं या लाइव वायर भी कहते हैं। तो इसका काम हो गया सबसे पहले सिंपली घरों में बिजली को लेके आना। अब बिजली आई है तो इस सर्किट को पूरा करने के लिए बिजली लेके भी जाएगी। तो जो तार बिजली लेके जाते हैं उन्हें हम न्यूट्रल कहते हैं। यहाँ पर जो न्यूट्रल है वो काले कलर का मैंने बना रखा है। सामान्यतः ये काले कलर का ही होता है। बहुत सारी जगह ये पीले या नीले कलर का भी हो सकता है, कलर कुछ भी हो सकता है, लेकिन ग्रीन नहीं हो सकता। ग्रीन हमेशा अर्थ के लिए हम डिनोट करते हैं और ये हमेशा सेफ्टी के लिए होता है। सेफ्टी का तार इसे हम कहते हैं। इसको हम बाद में डिस्कस करने वाले हैं, फिलहाल आप इधर फोकस करें। तो एक सर्किट कंप्लीट करने के लिए हमेशा फेज और न्यूट्रल का होना जरूरी है। जिस तरीके से हम सांस लेते हैं, यह हुआ इंस्पिरेशन, कोई हवा अंदर आई है तो यह हुआ एक चरण पूरा, और हम करते हैं एक्सहेल तो यह हुआ बाहर। तो एक कंप्लीट एक रेस्पिरेशन के लिए हवा का आना और जाना दोनों ज़रूरी है। उसी तरीके से यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी के प्रॉपर फ्लो के लिए फेज़ का आना और न्यूट्रल के साथ जाना बहुत ज़रूरी है। चलिए अब हम ये डिस्कस करते हैं कि क्यों पक्षियों को करंट नहीं लगता जबकि उसी तार को हम छू ले तो हमें करंट लग जाता है। तो इस चीज़ को समझने के लिए हम पहले यहाँ आते हैं। हमारे पास एक इलेक्ट्रिक पोल यहाँ लगा हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि लाल कलर का जो तार है वो हमारा फेज़ है, आप देख सकते हैं फेज़, और जो काले कलर का तार है वो हमारा न्यूट्रल है। इस तरीके से हमारा सर्किट पूरा होता है। यदि आप में से इन दोनों में से किसी भी एक तार को टच कर लेते हैं और तो वो आपका सर्किट कभी पूरा नहीं होगा, क्योंकि इसमें आगे का उसको लाइन नहीं मिल रही है, सर्किट पूरा नहीं होगा। यदि कोई भी व्यक्ति यहाँ पर इस तरीके से खड़ा हुआ है, मान लीजिए उसने तार को छू लिया है, तो उसे कभी भी करंट नहीं लगेगा, क्योंकि उनमें से उसको हमेशा नेक्स्ट निकलने का रास्ता नहीं है, आने का तो है। उसी तरीके से यदि उसने इस तार को छू लिया तो भी उसे करंट नहीं लगेगा, क्योंकि उसका टच इस पर नहीं हुआ। लेकिन यदि इस व्यक्ति ने यहां से यहां पे टच कर दिया ये, तो उसका सर्किट यहीं पूरा हो गया और उसे एक जबरदस्त करंट लगेगा। तो एक नॉर्मल फिनोमिना है। अब साथ में होती है अर्थिंग। अर्थिंग का हम मैंने आपको बताया, हम और डिस्कस करने वाले हैं। अब जैसा जरा यहाँ देखिए इन सभी पक्षियों को, और जब आप पक्षियों को यहाँ देखते हैं तो आप पाते हैं कि हमेशा ये एक तार पे बैठे हुए हैं, चाहे वो फेज हो चाहे वो न्यूट्रल हो, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, लेकिन वे दोनों को एक साथ टच नहीं कर रहे हैं, इसीलिए इन्हें कोई करंट नहीं लगता और ये सेफ रहते हैं। लेकिन इन केस कब कब बहुत सी बार आपने देखा होगा कि कोई बंदर चिपक गया है, बंदर इसलिए चिपक जाता है कि जब वो एक तार को पकड़ता है, चाहे वो फेज़ हो चाहे न्यूट्रल हो, लेकिन उसकी पूंछ या उसका कोई और बॉडी पार्ट न्यूट्रल पे भी टच हो जाता है या न्यूट्रल पे है तो फेज़ पे टच हो जाता है, तो सर्किट वहीं पूरा हो जाता है और उसे इलेक्ट्रिक झटका लगता है। तो बिजली यह कहती है हमेशा, बिजली का सीधा सीधा मैसेज ये है कि मुझे यदि कोई भी रास्ता मिलकर मिल गया निकलने का तो मैं आपको झटका मारूंगी, और यदि मुझे निकलने का रास्ता नहीं मिला तो मैं आपको कभी भी शॉक नहीं दूंगी। तो इसी प्रिंसिपल पे बर्ड्स बैठे रहते हैं। अब समझते हैं कि घरों में बिजली आखिर चोरी कैसे होती है। नॉर्मली जब कोई पोल लगा हुआ होता है तो उससे, ये सिंगल फेज़ की बात कर रहा हूं, जिसमें सिंगल फेज़ हम उसे कहते हैं जिसमें एक ही फेज़ ही, देख सकते हैं आप, ये फेज़ है और एक न्यूट्रल है। तो हमारे घरों में जो भी मीटर लगे हुए होते हैं नॉर्मली, तो वहां से आता है एक फेज़ और एक न्यूट्रल, ये मीटर में आया। और नॉर्मली क्या होता है, यहां से एक फेज़ आया वापस घर के अंदर और दूसरा आता है न्यूट्रल। कुछ लोग बड़ी बदमाशी से फेज़ तो ले लेते हैं, बिजली आई, लेकिन यहां पे न्यूट्रल को उन्होंने काट दिया या टेप वेप लगा दी, इसको बंद कर दिया। अब बिजली आई और इस बिजली को आने के बाद निकलने का रास्ता नहीं है, तो ये लोग बड़ी चालाकी से एक निकलने का रास्ता देते हैं यहाँ, इसको बोलते हैं अर्थिंग, जिसकी मैंने बात की थी। अर्थ का मतलब है कि बिजली का सर्किट पूरा हो गया, जो बिजली आई है वो यहाँ से होती हुई सीधी अर्थ में चली गई और सर्किट यहाँ पूरा हो गया। तो यहाँ पे लाइट, पंखे जितने भी होंगे, इक्विपमेंट चल जाएंगे और यहाँ पे इसकी रीडिंग इस यहाँ पर नहीं आएगी। तो इस प्रकार से काफ़ी चोरी की जाती है। बहुत से लोग जो है बाहर जो तार होते हैं पोल पे, उसके अंदर जो एक फेज़ ले लेते हैं और घर में अर्थिंग दे देते हैं, तो इससे चोरी की जाती है। बहुत सारे बिजली विद्युत विभाग जो है इस चीज़ से परेशान है और वो काफ़ी कोशिश करते हैं, लेकिन मौका जब आता है तो वहाँ से कड़ियाँ निकाल लेते हैं और बोलते हैं हमारे पास कोई बिजली आ नहीं रही। तो इस तरीके से बिजली चोरी की जाती है घरों के अंदर और प्रशासन कोशिश कर रहा है कि कम से कम बिजली चोरी हो। अब तीसरा जो मैंने आपको जिक्र किया था अर्थ, इसका क्या यूज है। देखिए हमारे घरों के अंदर जितने भी इक्विपमेंट पड़े होते हैं, मैंने जैसा कि बताया कि फेज़ का काम है बिजली को लेके आना। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फेज़ है यहाँ तक बिजली लेके आया, लेके आया और यहाँ पे सर्किट पूरा हुआ और न्यूट्रल यहाँ से लेके जा रहा है। इमेजिन करिए जो फेज़ वायर है यहाँ से लीकेज है, यहाँ किसी तरीके से यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी लीकेज है और यहाँ लाया और यहाँ से लेके तो जा रहा है, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो इस पूरे फ्रिज में हो रहा है। अब कोई पर्सन आता है और यदि इसे छूता है तो यहाँ उसे जबरदस्त इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। अब क्या करें, इस चीज़ का सोल्यूशन क्या निकालें, तो इसके लिए हमारा तीसरा काम आता है तार, वो है अर्थ का। अर्थ देने का मतलब यह है कि हमने एक अतिरिक्त रास्ता दे दिया और इसका resistance सबसे कम होता है। रेजिस्ट-, resistance का मतलब होता है कि धकेलने की क्षमता, यहाँ पे 10 ओम से भी कम का इसका resistance होता है। 10 ओम को आप ऐसे समझ सकते हैं कि हमारे बॉडी का जो resistance होता है वो नॉर्मली जब हम गीले होते हैं, हम पूरे नहाए हुए होते हैं, तब होता है 1000 ओम।
और जब हम सूखे होते हैं, बिल्कुल ड्राई होते हैं, तो हमारा एक लाख ओम होता है, यानी कि बिजली को धक्का देने की कैपेसिटी, resistance जिसको हम कहते हैं। अब यहाँ पर जो है कंडीशन इसका है सिर्फ 10 ओम, यानी कि जब भी कोई बिजली आएगी तो वो सबसे सुगम रास्ते को, सबसे सरल रास्ते को चुनेगी अपने आप को प्रवाह करने के लिए, निकालने के लिए। तो यहाँ पे फेज़ आया और सबसे पहले अगर यहाँ पे ये पहला ऑप्शन है कि इसे शॉक दें या अर्थ के थ्रू जाएं। यहाँ पे अगर मान लेते हैं ये आदमी सूखा हुआ भी नया नहीं, तो आप मान सकते हैं इसका जो resistance है वो वन लाख यानी कि एक लाख ओम है, जबकि यहाँ पर सिर्फ दस ओम है। नेचुरली जो बिजली आएगी वो यहाँ से होती हुई अर्थ में चली जाएगी और या फिर न्यूट्रल इसमें चलता रहेगा। इससे इस पर्सन को कभी शॉक नहीं लगेगा। इसलिए जितने भी इलेक्ट्रिक बड़े इक्विपमेंट होते हैं उसमें आपने देखा होगा कि इस तरीके से थ्री पिन सॉकेट दिया जाता है। इसका मतलब क्या है, आप थोड़ा यहां से समझते हैं थ्री पिन क्यों है। देखिए यहां से जब भी हम लगाते हैं, इस फ्रिज को हमने सॉकेट में लगाया है, तो पहला जो तार है आप देख सकते हैं फेज़ का हो गया, दूसरा जो तार है हमारा ये न्यूट्रल हो गया, और तीसरा जो तार है वो अर्थ का हो गया। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, टेक्निकल चीज है कि आप अगर थ्री पिन को देखें तो आप देखेंगे कि ये जो अर्थ का तार है वो जो न्यूट्रल और फेज़ से थोड़ा बड़ा होता है, आपने देखा होगा। ये इसलिए जानबूझकर बनाया जाता है दोस्तों कि जब भी हम किसी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट को पहली बार जब उसमें सॉकेट में लगा रहे हैं तो सबसे पहले अर्थ कांटेक्ट में आए, ताकि यदि इलेक्ट्रिसिटी है उसमें कोई भी लीकेज है तो वो सबसे पहले वो ग्राउंड में चला जाए, हमें शॉक ना लगे। अगर ऐसा होता कि ये छोटा होता और दूसरे जो तार हैं वो बड़े होते तो हमें इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता था। ये जानबूझकर बनाया गया है और इसे मोटा बनाया जाता है ताकि इसका जो resistance है वो कम हो। तार जितना मोटा होगा उसका resistance हमेशा कम होगा, इसलिए इसको मोटा बनाया जाता है। और जैसे ही इसको सॉकेट में लगाते हैं तो सबसे पहले जो पार्ट टच होगा वो हमारा अर्थ होगा। इसी से हम प्रोटेक्टेड रहते हैं और हमें कभी भी बिजली का झटका नहीं लगता। मैं आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाले बेल आइकन को प्रेस करके हमारे आने वाले और वीडियो के जो मैसेजेस है अपने मोबाइल पर पाते रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.